एक मुजरिम को पकड़ के फांसी का सजा नहीं सरकार दिला सकता है। हम टैक्स क्यों भरते हैं? हमारा लाश थ्री बिलन में गया, क्यों गया? सुन रहे थे कि पैसा दिया आएगा तब एम्बुलेंस आएगा। बिहार में ये सब होता है, हमारे यहाँ ये सब होता है। अब एम्बुलेंस में दारू ढोआएगा, हम भी न्यूज देखते हैं, हमको भी पता। एक तो वो गलती, दूसरा बेटा जब काटा हुआ था, लाश हमारा एक बजे रात से बेटा का पड़ा हुआ था, और तब प्रशासन को फोन किया गया था। हमारे मुजफ्फरपुर जिला का चौकीदार अगर चौकीदारी करता तो हमारा बेटा रोज वहां मिलने तो नहीं जाता ना, आज तो नहीं करता है।
बिल्कुल। आप क्या कीजिएगा, आप क्या कीजिएगा, आपके बेटे की जो प्रेमिका है वो आपके घर पहुंची है और सारी बात को बता
अभी हम
क्या?
रही है।
क्योंकि आप ही बताइए, हम आपके दोस्त हैं, है? एक ही बार इतना गुस्सा तो नहीं आ जाएगा कि छोटा छोटा बारीक बारीक पूरा शरीर पर बना दिया।
हाँ बिल्कुल, पॉइंट पॉइंट है,
मर्डर हुआ, पोस्टमार्टम में लाश गया, ठीक है, पुलिस नहीं गया। पोस्टमार्टम से लाश आया, पुलिस नहीं आया, ठीक है, घर पे लड़की छोड़ दिया, पुलिस नहीं आया। हम क्यों टैक्स देते हैं जब हमारा सुरक्षा नहीं करेगा, एम्बुलेंस नहीं देगा, दवा बीरो नहीं करेगा? ये कैसा सरकार है? उस हिसाब से आप ही सोचिए, एक दोस्त उस तरह बेरहमी से काटेगा।
नहीं सोच सकता
इसका भाई जब उसको काटा तो सबसे पहले तो इसको काटना चाहिए था, बहने को मारना चाहिए।
अपने बहन को मारना चाहिए।
मेरे लड़के के साथ यही ने बताई है, नुस्खे नहीं बता रही है कि उसके साथ मैं कितने जगह घुमा हूँ, तो इसके लिए इसके भाई नहीं खोजा।
अगर ये घटना आपके बेटी के साथ घटता तो आपकी मनोस्थिति उस समय क्या होती, ये हम पूछ रहे हैं आपसे।
हम जानते हैं जो वो किया है, हम मानते हैं कि हमारा बच्चा बुलडोजर चलवाया, नहीं तो हमारा गांव के लोग जाके तोड़ेगा। अब फिर प्रशासन नहीं कहेगा कि कानून हाथ में ले लिया। कोई बेटा खोया है ना, आज हमारा बेटा होता है, घर क्यों है, इसकी दादी है, उसको घसीट के ले जाए, उसका पोता जरूर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? उसका रिश्तेदार है, उसको ठूसे जेल में, उसका पोता जरूर आएगा।
अब हमारा साथ में बानी अभिषेक के माँ, अभिषेक के माँ से भी हम बात करें। हालांकि अभिषेक के माँ के दर्द के हमने के नहीं से बांट सकत, जौन महतारी अपना बेटा के खो देली, वो छोटा सा एगो बेटा, एगो छोटा सा बच्चा जौन की पोस पाल के वो महतारी नौ महीना कोख में रह के वो महतारी जन्म देली कि हमार बेटा बड़ा हुई है, लेकिन वो बेटा को महतारी खो दिले बड़ी।
मेरा हर चीज लुट गया, मेरा कुछ भी नहीं रहा।
तमाम बातचीत करम अभिषेक के माँ से। माई रउरा दुख के तो हमने के नहीं सन कम कर सकत, हमने के प्रयास करम सन के दोषी के सजा मिलो, लेकिन रउरा बेटा के जौन प्रेम कहानी रला है लड़की के साथ में, जौन लड़की रउरा घर में सुतल बाड़ी, रउरा पता रला?
सर हमें पता नहीं था।
भोजपुरी में बोली।
हाँ हमारा पता ना रहे, लेकिन जब ये लड़की मेरा लड़का को हल्ला हुआ कि हाँ यहाँ हमारा पड़ा हुआ था, पहले बाइक मिला, उसके बाद थोड़ी देर बाद में सारे लोग खोजने लगे कि हाँ हम लोग तो यहाँ रहते नहीं थे, हम लोग तो सब कोई दिल्ली रहते थे।
कोई बात नहीं, कोई बात
उसके बाद हम लोग दिल्ली रहते थे। अभिषेक का पार्ट वन का एग्ज़ाम था, वहाँ छः तारीख को यहाँ आया और एग्ज़ाम देना था। लड़की को भाई के साथ भी दोस्ती था, जाना आना सब कुछ था। वो न्योता पुरने गया उसी गांव में, तो बाइक उस नहर पे लगा हुआ था और हल्ला हुआ कि हाँ अभी तक अभिषेक ने नहीं घर पे आया। तो फ़ोन इधर उधर सब लोग करने लगे। मेरे घर वाले, मेरे जेठ साहब यहाँ रहते हैं भैंसुर जी, वो बोलने लगे से अभिषेक अभी तक नहीं आया। तो वही भगवानपुर के लोग ने फ़ोन किए, जो अशोक कुंवर है, वही बताएं कि बाइक यहाँ लगा हुआ है, आप लोग आकर देखिए कि ये मनोज सिंह का बाइक है। तो वहाँ गए तो सही में मेरा ही बाइक था, लेकिन मेरा अभिषेक नहीं मिला। तो बाइक वहीं छोड़ दिए। उसके बाद में मेरा लड़का को खोजी हुआ, खोजते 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 नहर के ऊपर जब लोग खड़ा होकर देखे तो मेरा लड़का खाई में खंता में गिरा हुआ मिला, खड़ा हुआ मिला। तो उसके बाद में प्रशासन को खबर हुई, मेरा मुजफ्फरपुर जिला आदमी यहाँ जल्दी फोर्स पहुँच गए और मोतिहारी ज़िले वाले नहीं आए, चार पाँच घंटे बाद आए। और बाद आए उसके बाद में सब ये छानबीन होने लगे। उसके बाद में हम लोग तो सब आदमी उसमें लगे हुए थे, हम तो खैर यहाँ थे नहीं
अच्छा, अ, उ- उस समय रउरा पता ना रहे कि रउरा बेटा के, के हत्या के बा, जब लाश मिलल तब तक पता ना रहे
ना, एको ठो पता ना रहे। जब ये लड़की ने आई ना, अनुष्का जब आई तब ये बताई कि मेरे ही भाई ने अभिषेक को कातिल किया है, मेरे ही घर में किया है, मेरे ही सामने किया है। बताइए कि लड़क भाई से भी दोस्ती था, इसके अंदर इससे भी दोस्ती था, है?
आपका और जौन बेटा रहल है वो तो बेटा के प्रेम रहे अपना दोस्त के बहन से।
ये हमें मालूम नहीं था। जब ये आई बताई तब हम लोगों को मालूम हुआ,
अच्छा, ये लड़की जब आपके घर आई बताई कि हम उसके दो उस, अच्छा,
तब हमें मालूम हुआ, हाँ तब मालूम हुआ कि हाँ इसी का भाई ने मारा। तब ये मेरे घर रहने लगी, तो इसको मैं हटा कैसे दूँ? आप ही लोग बताइए।
अब क्या कीजिएगा, आप क्या कीजिएगा? आपके बेटे की जो प्रेमिका है वो आपके घर पहुंची है और सारी बात को बता रही है, सारी घटना जैसे घटा है रात में कैसे घटा है, कौन कौन रूम में पहुंचा है, मारा है, ये बता रही है कि मेरे दो भाई थे, वो हथियार से मारे हैं, टांगी से मारे हैं।
अभी हम
अब इस लड़की आपके घर पे पहुंची है, क्या कीजिएगा इसका?
हम अभी कुछ नहीं कहेंगे, कानून समझेगा ना, कानून अपना खोजे।
आप तो रखे हैं ना इस लड़की को।
अभी तो मैं रखी हूँ, पुलिस रख कर दिया है, ये आई है, इसको रखे है। पुलिस ने बताया कि आप रखिए, तो हम अभी रखे, हम आगे का भी कुछ नहीं बताएंगे।
एक सवाल ये भी है कि आपका जो बेटा था इस लड़की के साथ उस कमरे में था, अभिषेक जो थे आपके बेटे जिनका हत्या हुआ है, वो इस लड़की के साथ एक कमरे में एक बिस्तर पे सोए हुए थे आपके बेटे। इस स्थिति में परिवार के लोग अगर देखे हैं कि
अपने बहन को क्यों नहीं मारा, क्यों नहीं मारा अपने बहन को?
बिल्कुल
अपने बहन को दूसरे रूम में क्यों बंद कर दिया?
ये न्याय है?
नहीं नहीं,
काहे लड़का मारा जाता है? इसमें तो लड़की का भी गलती रहता है ना। आप ही लोग दोनों का गलती था ना।
बिल्कुल दोनों का गलती था, वो दोनों का गलती, दोनों का, दोनों का, दोनों का गलती था।
अब मेरे दरवाजे के पास कोई आए, मैं दरवाज़ा ना खोलूं तो अंदर कैसे आ जाएगा? आप ही लोग बताइए।
मतलब कि आप चाह रही हैं कि अगर वो लोग मारा तो मेरे बेटे के साथ अपने बहन को भी मार देता,
वही साथ में भी मार देती, चाहे इसके उसके साथ ये भी एकदम एकदम अथी हो जाती कि तू मेरे सामने मेरे को भी मारो, हमें मारो, तू पूछो हमसे, तू केमारी को तोड़ देती, कितना मार रहा था तू कुमारी को तोड़ देती,
पहले मरे कत्ल करो तब मेरे प्रेमी को कत्ल करो। पता ही नहीं होता है।
इसका भाई है उतना तो
लोहा का केमारी तो नहीं ना था, लक्कड़ का केमारी था, तोड़ देती। तोड़ के उसके बाद में एकदम ये थोड़ी है कि तुम्हारे तो सामने पहले तो मारा, उसे तुम लटपट करती, उसको पकड़ती धरती,
तब तक ये भाग जाता, तब तक ये, तब तक अभिषेक निकल जाता।
धर पकड़ करता, इस तुम्हारे सामने ही ना मारा, तो उसको तू तू टकेल देता, हटा देता, भैया तू हमें भी मार,
बिल्कुल इस लड़की के सामने हो।
हाँ, हमें पहले मार दो इसको।
हमें भी तू भैया मार, हम इससे प्रेम करते हैं भैया,
जब प्रेम करती थी तो
झूठे कहते हैं।
तू इसको नहीं मारो, मार रहा है तो हमें भी मारो, दो टांगी है तो एक टांगी उसे मारो, एक टांगी मुझे मारो, बोलिए।
डरना नहीं चाहिए, इसीलिए ना कह रहे कि जब ई अली तो दूरा के सामने खड़ा रहली, इनके घर के बगल में हमर ननद के घर बा, मतलब हम लोग ननद का शादी किए हैं तो वहीं पे शादी हुआ है, दो जैदी है एक ननद है बगल में ही।
वही शादी हुए हैं।
तो वो आई थी तो बोली कि इसी के घर के पीछे बउआ को ऐसे कर दिया है कि इसको तो ज़रूर कुछ पता होगा, चिल्लाया उलाया होगा, क्योंकि उतना काटा था उतना वार किया था तो चिल्लाया तो ज़रूर होगा, तो इसको पता होगा।
बिल्कुल
कि हम पूछे भाभी, हम कहली बुनाई पूछी कि बउआ के कैसे भेल, कुछ तो सुन ले होई। वैसे हमके लगा कि बच्चा है इसको ज़्यादा कुछ नहीं पता होगा, फिर भी चिल्लाया होगा तो कुछ तो पता। तो जब बोलैनी इनका के आ पूछलिन हमर ननद कि बताई ना रउआ घर के पीछे हमरे बउआ के ऐसे हो गेल बाटे कि रउआ लोगन ना कुछो सुननी ना जननी कौन कटलक बउआ के, तो ई बेहोश होके गिर गेली। गिर गेली तो ननद पानी उनी छिड़क के दूरा पर इनका के होश में ले अली। फिर हम कहनी कि इनका कुछ पता बा तभी बेहोश हो गई है। तो हम कहनी कि अथी पता बता बताई रउआ नाम ना धराई, रउआ के न केहू पता चली, रउआ बताई कि के मरलक, कुछो देखले बनी तो बताई। तभी कहली कि अ, हमारा ही मतलब भाई कि अ, हमर भाई का टांगी से अभिषेक के काट देलक, हमरा अभिषेक के ई जो लड़का लड़की का होता है कि चलता था हमारे से प्रेम, तो अभिषेक ने उम, गया था मिलने के लिए तो काट दिया। हमको, हमको तो अजीब हो गया, हम कहे कि इसका भाई ऐसे कैसे काट दिया हैं? अब ये हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि इसका हम क्या करें।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये कह रही है कि अभिषेक बोला था कि हमको कुछ हो जाएगा तो जाके हमको इंसाफ दिलाना, तो हम अ, पुलिस को बयान देने आए हैं। तो हम अपने न- अ, अ, हम कहली ननद के कि उठा के लिए ओकरा के अंदर घर में, कहे हम ये सोचली कि अगर बाहर किसी को पता चल जाएगा, देखिए हम कितना बर्दाश्त किए, हम सोचली कि अगर बाहर ये बात पता चल जाए कि एकरे चलते हमारा अभिषेक कटा गेल बा, मार के मुआ दिलो, फिर हम लोग फंस जाएंगे।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
फिर हम पूछिए इससे, इसको हम उठा करके घर में ले आके इसको बंद कर दिए। आप फोन किए, घर वाले लोग वहाँ पे लाश के पास थे, तो हम फोन कैली यहाँ से नन नंदोसी के, कहली कि रउआ गाँव के एगो लड़की आयल बा, कहता कि हमरा अभिषेक के ऐसे ऐसे रहलक ह, आ ओकरे दोस्त के बहिन बा, कहता कि हमर भैया कटले बाड़न, कि प्रशासन को लेके आइए।
बिल्कुल।
तो हमर नंदोसी प्रशासन लेके अयलन, आ पुलिस आयल, पूछ पूछलक, सब कुछ बताए, फिर सबूत उबूत जो भी रहलक ओकर भाई मार के टंगली उंगली जो भी बिगा था जूता उता वो सब कुछ ही बताई कि अगर मारता तो दोनों को मार देता, हुँ? नहीं मारता तो दोनों को छोड़ देता, मतलब पुलिस के हवाले कर देता, कुछ भी कर देता, उसका कोई अधिकार नहीं बनता था कि वो हमारे बच्चे को काट दे, है?
मर्डर कर बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो वो काट दिया, ठीक है, वो उसको जो मन में आया वो तो कर दिया। अगर प्रशासन नहीं करता है तब हमको जो मन में आएगा वो हम करेंगे। फिर अगर हम वो नहीं ईंट उखाड़ रहा है ना, अगर मान लीजिए आप ही बताइए कि हर कानून में लिखा है ना कि अगर नहीं मुजरिम हाजिर होता है तो उसका कुर्सी जब्ती होता है, है?
बिल्कुल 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 बिल्कुल
बुलडोजर चलता है ना, फिर इसका घर क्यों है? इसकी दादी है, उसको घसीट के ले जाए, उसका पोता जरूर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा?
बिल्कुल
उसका रिश्तेदार है उसको ठूसे जेल में, उसका पोता जरूर आएगा। तो ये मोतिहारी जिला का जो प्रशासन है ना, मोतिहारी जिला का प्रशासन है ना, वो दिलावरपुर का मुखिया वार्ड सब मिल करके चौकीदार, बताइए दस डेंग पर चौकीदार है, हम खुद देखे हैं, ननद के यहाँ गए हैं तो दस डेंग पर चौकीदार है, और वो हमारे बेटे का लाश पड़ा था और नहीं आया। एक बात। दूसरा बात, यहाँ से वहाँ ले पातर है ना बिजली है। एक अभी बताइए, हिंदुस्तान पाकिस्तान का बॉर्डर है क्या?
ना
है मोतिहारी मुजफ्फरपुर करके ना बिजली है वहाँ पे ना कुछ भी है। अगर होता चौकीदार, अगर चौकीदारी करता तो हमारा बेटा रोज वहाँ मिलने तो नहीं जाता ना, आज तो नहीं करता
बिल्कुल।
मीडिया वाला पूछा ये चाइना का बॉर्डर था कि आप मोतिहारी मुजफ्फरपुर कर रहे थे?
है? है? एक तो वो गलती। दूसरा, बेटा जब काटा हुआ था, लाश हमारा एक बजे रात से बेटा का पड़ा हुआ था, और तब प्रशासन को फोन किया गया था। हमारे मुजफ्फरपुर जिला का प्रशासन जो साहिबगंज थाना था, वो तो दस पंद्रह मिनट में यहाँ से गुजरा, हम खुद आंख से देखे, वो बता रहे हैं। हमारे जल्दी आया, मुखिया भी पीठ पर गया थाना के साथ साथ, लेकिन मोतिहारी जिला का न चौकीदार आया और ना पुलिस पाँच घंटा बाद आया।
मैंने जल, जल्दी आया, काम हुआ है।
इसके सामने से भले ही अब झूठ बोलती सच बोलती ये जो समझे, फिर भी हम मानते हैं कि ये जो बोल रहे हैं ये सच है। तो इसके सामने से भले ही लोग लेके गया हो दो भाई, लेकिन बाहर ले जाके घाव के हिसाब से हमें नहीं लगता है कि इसका भाई काटा होगा। क्यों? क्योंकि आप ही बताइए, हम आपके दोस्त हैं, है? एक ही बार इतना गुस्सा तो नहीं आ जाएगा कि छोटा छोटा बारीक बारीक पूरा शरीर पर बना दिया
हाँ बिल्कुल, पॉइंट पॉइंट है।
दोनों भाई को थप्पड़ से मुँह देता ये जो दो
है?
दोस्त था, क्योंकि वो तो
भैया था।
दोस्त था, दोस्त को कोई इस तरह नहीं काट सकता है, कोई नहीं।
दोस्त था, अभिषेक का दोस्त था।
हमारे दिमाग में हमारा बच्चा मर गया है, फिर भी हम रात को सोते हैं ना तो सोचते हैं। आप भी बताइए कि घाव के हिसाब से ही डॉक्टर पोस्टमार्टम के समय चाहे कोई भी रिपोर्ट देते हैं ना, है?
बिल्कुल
कि वो किस तरह सोच रहा था, मर्डर कर रहा था, तब राइट
बिल्कुल बिल्कुल। मर्डर करने के समय उसकी मनोस्थिति क्या होगी
क्या होगी उस हिसाब से आप ही सोचिए, एक दोस्त उस तरह बेरहमी से काटेगा है?
नहीं सोच सकता है, नहीं नहीं
वो इसके सामने से ना कोई देखे ना कोई देखे, इसलिए दूसरा कोई नहीं गया था, उठा के वही ले गया।
ले गया है,
लेकिन हाँ, बाहर ले जा करके और लोग भी मिलके उसको मारे हैं, उसको बुलडोजर चलवाया, नहीं तो हमारा गांव के लोग जाके तोड़ेगा।
वही दोनों भाई ले गया है।
अब फिर प्रशासन नहीं कहेगा कि कानून हाथ में ले लिया। कोई बेटा खोया है ना, आज हमारा बेटा होता, आज हमारे पास करोड़ों का संपत्ति होता है। एक मुजरिम को पकड़ के फांसी का सजा नहीं सरकार दिला सकता है। हम टैक्स क्यों भरते हैं? हमारा लाश थ्री बिलन में गया, क्यों गया? सुन रहे थे कि पैसा दिया आएगा तब एम्बुलेंस आएगा, बिहार में ये सब होता है, हमारे यहाँ ये सब होता है। अब एम्बुलेंस में दारू ढुआएगा, हम भी न्यूज देखते हैं, हमको भी पता होता है, हमको भी गुस्सा आता है। है? यहाँ प्रेग्नेंट है, बच्चा होने वाला है, एम्बुलेंस का पता नहीं होता है, पैसा होगा तो जाएगा, नहीं तो घर में हो जाएगा, नहीं तो मर जा।
नहीं तो भरा करके जाओ।
आज टैक्स हम बराबर भर रहे हैं, लेता है कि नहीं लेता है? आप ही बताइए भैया।
बिल्कुल, हर चीज में टैक्स लेगा।
मर्डर हुआ, पोस्टमार्टम में लाश गया, ठीक है, पुलिस नहीं गया, पोस्टमार्टम से लाश आया, पुलिस नहीं आया, ठीक है, घर पे लड़की छोड़ दिया, पुलिस नहीं आया। बताइए ये कहाँ का अन्याय है? हम क्यों टैक्स देते हैं जब हमारा सुरक्षा नहीं करेगा, एम्बुलेंस नहीं देगा, दवा बीरो नहीं करेगा? ये कैसा सरकार है?
एक सवाल हम आपसे पूछ रहे हैं, एक बात हमको बताइए, ठीक से सोच कर बताइए कि दोनों जो लड़का था, मतलब कि दो लड़के जो मारे हैं, उसके पहले की कहानी जैसे लड़की बता रही है कि मैं, मतलब कि ये लड़की और वो अभिषेक आपके घर का जो आपके आ, आ, क्या लगेंगे, जाउत जो लगेंगे, आपके जाउत जो है अभिषेक और ये लड़की दोनों एक कमरे में थे।
अब कहाँ है प्रशासन?
जी जी
अगर ये घटना वो गलत किया है, मारा है, गलत किया है, अगर आपका कहना है कि अगर मारना था तो दोनों को मार देता, लेकिन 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 अगर ये घटना आपके बेटी के साथ घटता तो आपकी मनोस्थिति उस समय क्या होती, ये हम पूछ रहे हैं आपसे।
हाँ, नहीं नहीं, हम समझते हैं, नहीं, हम अपने बेटे को गलत समझ रहे हैं, ऐसा नहीं है जो हम जानते हैं जो वो किया है, हम मानते हैं कि हमारा बच्चा गलत किया था, लेकिन गुस्से तो आते हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं आते, गुस्से आते हैं, बिल्कुल आता है।
आपको गुस्सा आता कि नहीं आता?
हम कह नहीं कह रहे हैं कि हमारा बेटा जो किया वो सही किया, लेकिन उसने जो गलत किया है वो ये है कि अगर मारा तो दोनों को मारता, हम आज फांसी की अथी नहीं मांगते, ठीक है।
क्योंकि गलती तो दोनों का था।
गुस्सा आया तो हमको दोनों पे आएगा ना,
बिल्कुल, अपने बेटी पे भी आएगा और लड़का पे भी आएगा। बिल्कुल।
लड़का से ज़्यादा हमको अपने बेटी पे आएगा, हाँ, हमें हमारे बेटी पे आएगा, क्योंकि औरत के लिए जो बंधन बना है कम से कम उसका तो पालन की होती है, की होती कि ना, क्योंकि वो समाज में रहते हैं तो थोड़ा बहुत तो करना चाहिए, पढ़ाई लिखाई खाना पीना इसके लिए मना नहीं है, है कि नहीं है, लेकिन इंसान है, जानवर की तरह व्यवहार नहीं होना चाहिए, है तब वही ना।
क्यों बुलाई घर में, क्यों बुलाई? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जानवरों की तरह काट दिया गया आपके जाउत को,
तो ये लोग इसकी इसका भाई जब उसको काटा तो सबसे पहले तो इसको काटना चाहिए था, बहने को मारना चाहिए
अपने बहन को मारना चाहिए था।
हाँ,
था,
बुलाई क्यों तुम?
बिल्कुल।
है बोलाई क्यों घर में?
क्यों बुलाई, क्यों घर में?
एक गेट नहीं खोलती, आया तो पहले ही अपने भाई को बोलती, नीमन होती तो बोलती।
अब पहली सुनिए सर, सुनिए सर, अब पहली अब पहली बार तो मेरा लड़का उसके घर आना जाना तो था नहीं, जैसे दोस्त था इसका, मेरे इसका
बोलती, बताती, हाँ हाँ बताती, बहुत पहले से आ जा रहा था।
दोस्त था बहुत दूर से, हम लोगों को भी तो वही पता था कि दोस्त।
भाई दोस्त था तो आना जाना तो था ही।
सुन न लीजिए।
तो उस दिन फिर मेरे लड़के के साथ यही ने बताई है, उसके नहीं बता रही है कि उसके साथ मैं कितने जगह घुमा हूँ, तो इसके लिए इसके भाई नहीं खोजा।
बिल्कुल खोजना।